हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम class six subject social science का assessment 2 करेंगे। डेट है इसकी 31 अगस्त 2021 और इस असेसमेंट को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर दीजिए। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, ये आपका असेसमेंट है, यानी एक तरीके से टेस्ट की तरह है, तो आप इसको खुद सॉल्व करने की कोशिश कीजिए और हेल्प के लिए मैं आपको उनके सॉल्यूशंस दिखा देती हूँ। तो क्या है देखते हैं। Darken the circle of the correct answer of the following question. यहाँ पर क्वेश्चंस पूछे गए हैं, उनके करेक्ट आंसर पर आपको क्या करना है, ये जो गोला बनाया उनके आगे उनको इस तरीके से भर देना है। तो आइए करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है, फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, in how many days does the moon move around the earth, यानी धरती के चारों तरफ आपको पता है मून यानी चंद्रमा चक्कर लगाता है, तो कितने दिनों में मून चक्कर लगा पाता है धरती के चारों तरफ। तो ए ऑप्शन है 30, बी ऑप्शन है 27, सी ऑप्शन है 29 और डी ऑप्शन है 28। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन 27। जितने भी क्वेश्चंस हैं सब हम अपनी वर्कशीट में कवर कर चुके हैं। अब next question, who was the first astronaut to step on the surface of the moon, यानी जो मून होता है, चंद्रमा होता है, उस पर किसने सबसे पहले कदम लग-, रखा था, कौन सा ऐसा एस्ट्रोनॉट था जिसने सबसे पहले मून की सतह पर कदम रखा था। ए है कल्पना चावला, बी है न्यूटन, सी है नील आर्मस्ट्रॉन्ग या फिर डी है none of the, none of these. तो देखिए कौन था वो हमने अपनी वर्कशीट्स में पढ़ चुका है। इसका आंसर हो जाएगा सी, नील आर्मस्ट्रॉन्ग। ये ही ऐसे पहले व्यक्ति थे जिन्होंने जो मून है उसकी सतह पर कदम रखा था। क्वेश्चन थर्ड क्या है, how many times you can see full moon night in a month. एक महीने में आप पूरी चंद्रमा की रात यानी पूर्णिमा फुल मून नाइट कितनी बार देख पाते हैं एक महीने में। तो एक महीने में सिर्फ एक बार ही आती है फुल मून नाइट। तो इसका आंसर हो जाएगा A option 1। Question 4 है, which of following goods make Kerala attractive place for traders. Kerala को कौन सी चीज़ें एक अट्रैक्टिव जगह बनाती है व्यापारियों के लिए। ए है राइस, बी है स्पाइसेस, सी है वीट या डी कॉटन। राइस का मतलब चावल, स्पाइसेस का मसाले, वीट का गेहूँ और कॉटन का मतलब होता है रुई। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। आपने वर्कशीट में हम लोगों ने पढ़ा ही है कि जो केरला है उसमें बहुत सारे मसाले पाए जाते हैं, इसी की वजह से ट्रेडर्स वहाँ पर घूमने आते हैं, मतलब व्यापार के लिए मसाले लेने आते हैं। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। अब देखिए इस असेसमेंट में आपके क्वेश्चंस भी दिए गए हैं। तो question number 5, write the date of full moon night and new moon night of this month August 2021। अभी अगस्त चल रहा है तो अगस्त में यानी इस महीने में पूर्णिमा और न्यू मून नाइट, पूर्णिमा और अमावस्या, ये किस, इस महीने के किस तारीख में पड़ेंगी आपको बताना है। तो देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, देखते हैं हम।
ये देखिए क्वेश्चन फाइव, इसका आंसर हो जाएगा फुल मून नाइट कब पड़ती है? 22 अगस्त 2021 में। और न्यू मून नाइट इस महीने कब पड़ी? आठ मग-, आठ अगस्त 2021। तो इस महीने की डेट यहाँ पर मैंने लिख दी है। Question number six, what do you understand by satellite? आप सैटेलाइट से क्या समझते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा a satellite is a small object that orbits और revolves around a large object, object in space. यानी सैटेलाइट एक स्मॉल ऑब्जेक्ट होता है जो कि घूमता है, चक्कर लगाता है एक बड़े ऑब्जेक्ट के स्पेस में। तो जैसे धरती के आसपास जो है चंद्रमा चक्कर लगाता है, तो जो चंद्रमा है वो धरती का सैटेलाइट है। Question seven, why is earth is called blue planet? Earth को नीला ग्रह यानी ब्लू प्लेनेट क्यों कहा जाता है? तो इसका आंसर आप करेंगे the earth is called the blue planet because 71% of the earth is covered with water. 71% अर्थ जो है वो पानी से ही ढका हुआ है, इसलिए अर्थ को ब्लू प्लेनेट कहते हैं। ठीक है, तो ये हो गए आपके आंसर्स, मतलब क्वेश्चन के आंसर्स। अब देखिए नेक्स्ट क्या है, क्वेश्चन नंबर एट है फिल इन द ब्लैंक्स। यहाँ पर आपको इन ब्लैंक्स को भरना है। The earth is the dash nearest planet to the sun. In size it is dash largest planet, it is slightly flatten at the dash. तो यानी जो धरती है, देखो मैंने ऑलरेडी इनके आंसर्स लिख रखे हैं। पूछा गया है कि धरती सूर्य से नज़दीक कौन से नंबर पर पड़ती है, तो थर्ड नंबर पर है। और साइज में धरती कौन से नंबर पर है? फिफ्थ है, यानी फिफ्थ सबसे लार्जेस्ट प्लेनेट है धरती। It is slightly flattened at, थोड़ी सी दबी हुई पिचकी हुई कौन से साइड पर है? Both north and south poles. यानी देखो धरती का ऊपर के जो दो पोल्स होते हैं यहाँ पर ये थोड़ी सी चपटी है। ठीक है, ये इसका फिल इन द ब्लैंक्स के आप आंसर करेंगे। क्वेश्चन नाइन क्या है? Describe any three geographical features of Ladakh. Ladakh के बारे में आपको उसके जियोग्राफिकल फीचर्स बताने हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का आंसर क्या होगा। यहाँ देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का आंसर, लद्दाख के थ्री जियोग्राफिकल फीचर्स पूछे हैं। तो फर्स्ट जियोग्राफिकल फीचर क्या है? Ladakh is a cold desert, वहाँ पर बहुत कोल्ड है, ठंडी डिजर्ट है वो। दूसरा फीचर है इट हैज़ डीप वैलीज, वहाँ की जो वैलीज हैं, घाटियाँ हैं, वो बहुत डीप डीप हैं, यानी बहुत ज़्यादा उनकी डेप्थ है। Third, it has mountainous land and snow covered mountains. Snow covered mountains है वहाँ पर, बर्फ़ होती है हर जगह और जो है पहाड़ी जैसा इलाका है, ऊबड़ खाबड़ वहाँ का एरिया है। तो ये जियोग्राफिकल फीचर्स हो गए लद्दाख के। नेक्स्ट देखिए question number tenth, how do geographical and historical factors make people life diverse. Geographical और हिस्टोरिकल फैक्टर्स कैसे लोगों की लाइफ को डाइवर्स बनाते हैं, लोगों की ज़िंदगी में विशेषताएं लाते हैं, भिन्नताएं लाते हैं। तो ये भी हम worksheet में पढ़ चुके हैं। ये चार मार्क्स का प्रश्न है और ऊपर के दोनों जो थे फिल इन द ब्लैंक्स और ऊपर वाला जो क्वेश्चन हमने किया वो दोनों तीन तीन मार्क्स के थे और बाकी ऊपर सब दो दो मार्क्स के थे। और ये आपके एमसीक्यूज चार पूछे गए थे और चार मार्क्स के ही ये सारे थे। ठीक है, तो आइए अब हम अपना लास्ट क्वेश्चन करते हैं, ये क्वेश्चन नंबर टेंथ। तो देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ देखिए ये इसका आंसर हो जाएगा। आंसर नंबर टेंथ क्या है, पढ़ते हैं। Geographical factors influences the food we eat, the clothes we wear and the way we look. Historical factors influence our culture and tradition, hence intermixing of cultures took place. In this way, geographical and historical factors make people life diverse. तो जो जियोग्राफिकल फैक्टर्स होते हैं वो कैसा खाना हम खाते हैं, कैसे कपड़े हम पहनते हैं और कैसे हम दिखते हैं उस पर डिपेंड करते हैं। और जो हिस्टोरिकल फैक्टर्स होते हैं वो हमारे कल्चर को इन्फ्लुएंस करते हैं, हमारे ट्रेडिशन को, और इसी की वजह से जो जियोग्राफिकल और हिस्टोरिकल फैक्टर्स हैं उनकी इंटरमिक्सिंग हो जाती है, कल्चर्स जो हो जाते हैं वो इंटरमिक्स हो जाते हैं और इस तरीके से जो जियोग्राफिकल और हिस्टोरिकल फैक्टर्स हैं वो लोगों की लाइफ डाइवर्स बनाते हैं। तो ये इसका आप लोग आंसर लिख लेंगे, ठीक है। और ये चार मार्क्स का क्वेश्चन था, इसलिए थोड़ा लॉन्ग फॉर्म में मैंने आपको लिखवाया है क्योंकि ज़्यादा मार्क्स हैं इसके, अच्छे से हमें एक्सप्लेन करना था। तो यहीं आपकी वर्कशीट हो जाती है, सॉरी असेसमेंट हो जाता है फिनिश। आई होप आपको असेसमेंट अच्छी तरीके से समझ आया होगा और अच्छे से इसको कीजिएगा। Thank you.